तो फर्स्ट पॉइंट आता है सोइल के बारे में जानना। तो गाइस इसके अंदर पहला पॉइंट है गुड़ाई करना। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे जो प्लांट है उसके लिए, क्योंकि इससे ऑक्सीजन भी मिलती है ताकि रूट्स अच्छे से डेवलपमेंट हो सके। और ध्यान रखें गुड़ाई करते वक्त नमी होनी चाहिए ताकि रूट्स डैमेज ना हो हमारे प्लांट की ज़्यादा। ठीक है, अब सेकंड पॉइंट आता है सोइल कैसी होनी चाहिए। देखिए सोइल हमेशा वेल ड्रेन होनी चाहिए। आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगी, जाकर आप देख सकते हैं यदि बनाना नहीं आता हो तो। अब तीसरे पॉइंट की हम बात करते हैं यहाँ पर कटिंग एंड ब्रांचेस की कैसे देखभाल करें। तो गाइस यहाँ पर हम जो हमारी ये प्लांट की ब्रांचेस हैं, तो गाइस यहाँ पर आप क्या करें, इन्हें समय समय पर काटते रहें ताकि इससे क्या होगा, जो प्लांट है वो अच्छे से ग्रोथ करेगा और हमें फ्लावरिंग भी अच्छे से मिलेगी। तो देखिए मैंने यहाँ से काटा था तो नई शूट्स निकल गई है और देखिए इस जगह से भी अब यहाँ से फ्लावर बनेगा। ठीक है, और एक चीज़ और मैं बता दूँ आपको, ये जो कटिंग दिख रही है आपको ये वाली, तो गाइस ये इसे काट दीजिए, येलो हो रही है क्योंकि ये आगे जाके डाई बैक का रूप ले लेगी, इसलिए तो ये काटना ज़रूरी। अब फ्लावर की केयर कैसे, आ, ये पॉइंट है हमारा। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, जो ये फ्लावर है देखिए ये झुंड में आ रहे हैं फ्लावर। तो गाइस यहाँ पर देखिए ये छोटे छोटे, इसके जस्ट नीचे भी कलियाँ बनेगी आगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जो ये आ, ये जो बड़ा वाला फ्लावर है इसको काफ़ी टाइम हो चुका है और मैं इसे हटा दूँगा। इसका एक कारण है, यदि हम यहीं पर लगे रहने देते हैं और यहीं पर ये सूख जाता है तो ये जो आसपास के जो फ्लावर हैं उन्हें आ, पावर नहीं मिल पाती अच्छे से, तो वो सूख जाते हैं और अच्छे से फ्लावर भी नहीं आती है, तो इसे काटना ज़रूरी होता है। ठीक है, तो ऐसे आप रखेंगे केयर तो ये अच्छे से मेंटेन रहेगा प्लांट अपना और अच्छे से फ्लावरिंग भी देगा। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसे आप ध्यान से याद से यूज़ करें। तो गाइस अब मैं आपको सोइल जो हमारी है उसके लिए फर्टिलाइज़र बनाना सिखाऊंगा ऑर्गेनिक। तो सबसे पहला ये होता है हमारा पत्तियों की खाद, और दूसरे पॉइंट है ये वुडेश, ठीक है। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल आई बटन पर आपको मिल जाएगी, वहाँ से देख सकते हैं। और ये है हमारा वर्मी कंपोस्ट। तो गाइज़ ये आप घर पर भी बना सकते हैं, मैंने इसकी वीडियो बना रखी है, आई बटन पर जाकर देख सकते हैं। हमने इन तीनों को हाफ हाफ लिया है, पत्तियों की खाद और वुड ऐश और वर्मी कंपोस्ट। अब हम इन्हें मिला लेंगे। देखिए ये ऑर्गेनिक का अच्छा सोर्स है जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये हर प्लांट के लिए अच्छा है, आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें। और दूसरी खाद ये बता देता हूँ मैं, लिक्विड जो आप यूज़ कर सकते हैं लिक्विड के रूप में भी। जो हमने खाद बनाई है ना, उसे आप पानी में चार से पाँच चम्मच डाल दीजिए। ये इसे इस प्रकार की बोतल में, एक लीटर की बोतल है ये, तो इसे चार से पाँच दिन रखेंगे आप तो फर्मेंटेशन होगा और झाग जैसे दिखेंगे, तो मतलब कि हमारी जो लिक्विड है वो तैयार है, अब आप यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में ये है गोबर जो होता है, उसमें जो पानी बच जाता है ना, उससे बनाई है ये मैंने, तो गोबर की भी आप यूज़ कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो आप बना सकते हैं। ये भी सेम प्रोसेस वही होता है, तो इसकी भी वीडियो है, आई बटन पर जाकर देख सकते हैं, वहाँ पर लाइव प्रैक्टिकल भी किया हुआ है मैंने, ये कितना पावरफुल है, तो जाकर देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।